AAP Party को दो करारे झटके लगे हैं। दरअसल जहां एक और Arvind Kejriwal की जमानत को लेकर Court में बहस जारी है, तो वहीं दूसरी ओर Manish Sisodia को भी शराब घोटाले को लेकर बड़ा झटका लग चुका है। बता दें कि दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia को शराब घोटाले से जुड़े सीबीआई केस में राउज एवेन्यू Court ने न्यायिक हिरासत में 15 मई तक भेज दिया है। दरअसल सीबीआई केस में आरोपियों पर चार्ज फ्रेम करने पर सुनवाई दिल्ली हाई Court के निर्देश के अनुसार 15 मई तक टल गई। दरअसल AAP Party ने लोकसभा चुनाव के लिए हाल ही में दिल्ली और हरियाणा के लिए अपने स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी की थी। लिस्ट में मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और sunita kejriwal के अलावा जेल में बंद पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia और पूर्व मंत्री सत्येंद्र जैन का नाम भी था, लेकिन Sisodia की न्यायिक हिरासत बढ़ने से आपको मुश्किल हो सकती है। इससे पहले Sisodia की न्यायिक हिरासत 8 मई तक के लिए बढ़ाई गई थी। सुनवाई के दौरान ईडी ने जवाब दाखिल करने के लिए समय मांगा था, जिसके बाद अदालत ने ईडी को 8 मई तक का समय दिया था। अदालत ने कहा था कि दस्तावेजों के निरीक्षण के बाद ईडी 8 मई दोपहर 12 बजे तक अपना जवाब दाखिल करे। बता दें कि Sisodia को पिछले साल फरवरी में ईडी ने गिरफ्तार किया था, उसके बाद से वो जेल में बंद हैं। वहीं दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal को भी ईडी ने इसी केस में गिरफ्तार किया है। वहीं संजय सिंह को भी इसी मामले में गिरफ्तार किया गया था, लेकिन उन्हें सुप्रीम Court से जमानत मिल गई। दरअसल दिल्ली शराब घोटाले में ईडी का आरोप है कि आबकारी नीति को संशोधित करते समय अनियमितताएं बरती गई और लाइसेंस धारकों को अनुचित लाभ दिया गया, लाइसेंस शुल्क माफ कर दिया गया। Manish Sisodia को ईडी के अलावा सीबीआई ने भी गिरफ्तार किया है। वहीं दूसरी ओर Arvind Kejriwal की याचिका पर भी आज सुनवाई हुई। इस दौरान सुप्रीम Court ने ईडी यानी कि प्रवर्तन निदेशालय की ओर से पेश हुए एएसजी राजू से कहा कि हम दिखा सकते हैं कि Arvind Kejriwal ने 100 करोड़ रुपए की मांग की थी। न्यायमूर्ति संजीव खन्ना और न्यायमूर्ति दीपांकर दत्ता की पीठ को ईडी की ओर से पक्ष रख रहे अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल एसवी राजू की ओर से एक नोट दिया गया, जिसमें उन्होंने Arvind Kejriwal की इस दलील का विरोध किया कि जांच एजेंसी ने सरकारी गवाहों के बयानों को दबाया है। ईडी की ओर से राजू ने कहा कि शुरुआती चरण में Arvind Kejriwal पर ध्यान केंद्रित नहीं था, जांच एजेंसी उस पर ध्यान नहीं दे रही थी। जांच आगे बढ़ी तो भूमिका स्पष्ट हो गई।